नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का जागो Study Channel में। इस वीडियो में हम लोग discount निकालना सीखेंगे। जैसे 1200 का जो है 20% कितना होता है यह निकालना सीखेंगे। और इसके साथ साथ हम यह भी निकालना सीखेंगे कि मान लीजिए कि आपने जो है 1200 का कोई जीन्स खरीदना है आपको, ठीक है, उस पर जो है 20% का discount मिल रहा है, तो उस जीन्स को खरीदने के लिए आपको कितना रुपया उस दुकानदार को जो है पे करना होगा, यह भी निकालना सीखेंगे दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम निकालेंगे कि 1200 का जो है 20% कितना होता है। तो यह निकालना बहुत ही आसान है, आइए सीखते हैं। 1200 दिया हुआ है तो 1200 हम यहाँ पे लिख लेंगे। उसके बाद जो है का का मतलब होता है गुणा, ठीक है, तो हम यहाँ पे गुणा का चिन्ह लगा देंगे। उसके बाद 20% है तो हम यहाँ पे 20 लिखेंगे और इस प्रतिशत को हटाने के लिए हम बटा में 100 लगाएंगे, ठीक है। इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको हम कटाएंगे, ठीक है। देखिए नीचे के दो जीरो से जो है ऊपर के दो जीरो को काट लेंगे, ठीक है। तो क्या बच रहा है हमारे पास, बारह गुणे बीस बच रहा है, ठीक है। जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह में जो है दो से गुणा करेंगे चौबीस हो जाएगा और उसके बाद एक यहाँ पे एक जीरो है तो यहाँ पे एक जीरो लगा देंगे, ठीक है। यह हमारा निकला बारह सौ का जो है बीस प्रतिशत, ठीक है। बारह सौ का बीस प्रतिशत दो सौ चालीस रुपया होता है, ठीक है, दो सौ चालीस रुपया। अब हम निकालेंगे कि अगर आपको जो है बारह सौ का कोई जीन्स खरीदना है जिस पर जो है बीस परसेंट का discount मिल रहा है, तो उस जीन्स को खरीदने के लिए आपको दुकानदार को कितना रुपया देना होगा। यह निकालने के लिए क्या करना है, आपको बारह सौ यहाँ पे लिख लेना है और इसमें से आपको दो सौ चालीस जो है घटा लेना है, ठीक है। दो सौ चालीस घटा लेना है तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम घटा लेते हैं, बारह सौ में से जो है दो सौ चालीस को घटाना यानी माइनस करना है, ठीक है। जीरो हो जाएगा, यहाँ पे जीरो है, जीरो में से चार को नहीं घटा सकते तो जीरो वाला जो है इसके पास एक जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से एक हासिल लेगा तो ये दस बन जाएगा, दस में से जो है चार को माइनस करेंगे छः हो जाएगा। यहाँ पे ग्यारह हो चुका है, ये बारह जो है ग्यारह हो चुका है, एक इसको दे करके तो यह ग्यारह में से जो है दो को घटाएंगे नौ हो जाएगा, ठीक है, नौ सौ साठ रुपया, ठीक है। जब हम इसको घटाएंगे तो नौ सौ साठ रुपया होगा, ठीक है। अगर आपको जीन्स को खरीदना है तो आपको जो है नौ सौ साठ रुपया जो है आपको दुकानदार को देना होगा दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अगर आपको यह समझ में नहीं आया है तो एक और प्रश्न ले लेते हैं जिससे आपको अच्छे तरीके से जो है समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे हमने एक और प्रश्न लिया हुआ है, आइए इसको भी बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे दो हज़ार का जो है पंद्रह प्रतिशत कितना होता है, ठीक है। तो सिंपल है, क्या करना है आपको दो हज़ार लिख लेना है, का का मतलब जो है गुणा होता है, गुणा लिखेंगे, पंद्रह प्रतिशत है, पंद्रह लिखेंगे, प्रतिशत को हटाने के लिए हम बटा में सौ लगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, नीचे के दो जीरो से जो है ऊपर के दो जीरो को काट लेंगे। अब क्या बच रहा है, बीस गुणे पंद्रह बचा है, ठीक है। अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, दो को जो है पंद्रह में मल्टीप्लाई करेंगे दो तीस हो जाएगा और उसके बाद एक जीरो है तो यहाँ पे हम एक जीरो लगा देंगे, ठीक है। यह हमारा निकल गया दो हज़ार का जो है पंद्रह प्रतिशत दोस्तों। दोस्तों अब हम निकालेंगे कि अगर कोई वस्तु दो हज़ार रुपये की है, उस पर जो है पंद्रह प्रतिशत का discount चल रहा है, तो उस वस्तु को खरीदने के लिए आपको कितना रुपया उस दुकानदार को पे करना होगा। तो उसको निकालने के लिए हम दो हज़ार में जो है दो हज़ार में से जो है तीन सौ को घटा लेंगे दोस्तों। दो हज़ार से तीन सौ को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, सत्रह सौ रुपया बच जाएगा। इतना रुपया जो है आपको पे करना होगा उस वस्तु को खरीदने के लिए। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए। दोस्तों चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।